सब्सक्राइब करें मेरा channel super technology for latest technical updates.
Welcome to my channel super technology. मेरा नाम Mandeep Dullat. दोस्तों, जैसे ही हम अपने फ़ोन से Google Drive, Google Photos, Gmail या फिर गूगल की किसी भी सर्विस को ओपन करते हैं तो वहाँ पे शो होता है storage full. तो आज हम इस वीडियो में देखें कि स्टोरेज को कैसे क्लियर करना है, कैसे इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना है, ये सभी देखने के लिए बने रहे वीडियो के एंड तक।
दोस्तों, जैसे ही हम gmail को ओपन करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे मैसेज आता है account storage is full. तो इस केस में कई बार हमें कोई ईमेल भी रिसीव नहीं होती। इसका रीज़न ये है कि जो भी हमें 15 जीबी फ्री में डाटा मिलता है गूगल अकाउंट से, वो हम कंज्यूम कर चुके हैं, हम उसको यूज़ कर चुके हैं। तो अभी यहाँ पे टू मेथड्स हैं, या तो आपने स्पेस को परचेज कर लेना है गेट ऑफर पे क्लिक करके, जिसके लिए आपको मंथली पे करना पड़ेगा, या फिर आपने डाटा को डिलीट कर देना है जो भी Google Photos, Google Drive, Gmail में अपलोडेड है। तो अभी हम यहाँ पे मैनेज स्टोर पे क्लिक करके डाटा को डिलीट करेंगे। यहाँ पे स्टोरेज मैनेजर ओपन हो गया है, लेकिन ये पेज स्टोरेज मैनेजर में ही ओपन हुआ है, ये ऐसे यहाँ पे शो हो रहा है। ये पेज हमारे पास गूगल क्रोम में ओपन होना चाहिए था, क्योंकि अगर पेज गूगल क्रोम में ओपन होगा उसके बाद ही हम डाटा को डिलीट कर सकते हैं। तो आपने गूगल क्रोम को ओपन करना है एंड यहाँ पे टाइप करना है one dot Google dot com slash storage slash management और यहाँ गो पे क्लिक कर देना। दोस्तों, इसका लिंक मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। दोस्तों, यहाँ पे स्टोरेज मैनेजर का पेज अब गूगल क्रोम में ओपन हो गया है एंड जैसे ही हम यहाँ बॉटम पे स्वाइप अप करते हैं, यहाँ पे शो हो रहा है कि ईमेल में, ईमेल्स के बिन में कितनी डाटा कंज्यूम किया, स्पैम ईमेल्स ने कितना डाटा कंज्यूम किया, लार्ज फोटोज एंड वीडियोस ने कितना डाटा कंज्यूम किया, ईमेल विद लार्ज अटैचमेंट ने कितना डाटा कंज्यूम किया है। दोस्तों, अगर यहाँ पे डाटा आपको क्लियर नहीं हो रहा तो आपने बॉटम पे स्वाइप करना है। कई बार हमारा डाटा व्हाट्सएप की बैकअप में होता है तो आप यहाँ पे व्हाट्सएप के बैकअप को भी डिलीट कर सकते हो। तो अभी हम यहाँ पे लार्ज फोटोज एंड वीडियोस को डिलीट करेंगे। तो आपने यहाँ रिव्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रिव्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके पास वीडियोस या फिर फोटो शो हो जाएंगी। यहाँ पे शो हो रही है स्टोरेज कि इस वीडियो की कितनी स्टोरेज है, कब अपलोड की है। पहले यहाँ पे मैक्सिमम स्टोरेज की वीडियो शो होगी, उसके बाद जो भी मिनिमम स्टोरेज होगी उसकी वीडियोस या फोटोज शो होगी। तो दोस्तों, वन पेज पे यहाँ पे 32 आइटम ही शो होगी और जैसे ही आप स्वाइप करोगे तो यहाँ पे शो मोर पे क्लिक करोगे तो नेक्स्ट पेज पे भी 32 आइटम शो हो, हो जाएंगी। मीन्स यहाँ पे टोटल 64 हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप डिलीट करना चाहते हो या फिर डाउनलोड करना चाहते हो तो आप एक ही बार में 100 से ज़्यादा आइटम्स को डाउनलोड या डिलीट नहीं कर सकते। तो आपने यहाँ शोइंग के सामने क्लिक कर लेना है, तो यहाँ पे सभी वीडियोस या फिर फोटोज़ हैं वो सिलेक्ट हो जाएंगी। अगर आप डायरेक्ट डिलीट करना चाहते हो तो आप यहाँ से यहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट डिलीट कर सकते हो। लेकिन कई बार हमारे पास इंपॉर्टेंट फोटोज़ या फिर वीडियोज़ होती हैं तो आपने पहले इसे अपने फ़ोन की स्टोरेज में डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों, पहले आपने देखना है कि आपके फ़ोन में स्टोरेज है, जैसे यहाँ पे इलेवन जी बी डाटा है, क्या आपके फ़ोन की स्टोरेज में इतना डाटा है, उसके बाद ही आपने डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों अभी यहाँ पे मैं कुछ वीडियोस को ही डाउनलोड एंड डिलीट करूँगा जिन, जिसकी कैपेसिटी ज़्यादा है। तो अभी यहाँ पे मैंने थ्री वीडियोस को ही सिलेक्ट किया है, टू पॉइंट फोर जी बी है थ्री आइटम्स का। तो पहले मैं यहाँ पे इसे डाउनलोड करूँगा, उसके बाद डिलीट करूँगा। तो जैसे यहाँ पे मैं डाउनलोड पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे शो हो रहा है preparing to download three items. तो दोस्तों यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन हो जाएंगी डाउनलोडिंग द फाइल्स। तो यहाँ आप डिटेल्स पे भी क्लिक कर सकते हो या फिर आपने एरो पे क्लिक करना है एंड डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जो भी वीडियोस है या फिर फोटोज़ हैं जिप फाइल में आपके फ़ोन की स्टोरेज में डाउनलोड हो जाएगी डाउनलोड सेक्शन में। दोस्तों यहाँ पे डाउनलोडिंग कंप्लीट हो गई है और अभी हम यहाँ इसे क्रॉस करते हैं। अभी आप इन आइटम्स को डिलीट कर सकते हो। तो आपने क्या करना है, यहाँ डिलीट पे क्लिक करना है। जैसे आप डिलीट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा move three items to bin. Means अगर आप फिर से रीस्टोर करना चाहते हो तो आप सिक्सटी डेज में इन आइटम्स को रिस्टोर कर सकते हो। तो अभी डिलीट करने के लिए आपने यहाँ एक्सेप्ट पे क्लिक करना है एंड मूव टू बिन पे क्लिक कर देना है। You got two point four G B back. तो अब अभी हम यहाँ पे बैक पे क्लिक करके देखते हैं कि अभी कितनी स्पेस मेरे पास शो होने लगी। तो दोस्तों अभी यहाँ पे मेरे पास two point five G B space free हो गई है। दोस्तों अभी हम gmail को ओपन करके देखते हैं कि gmail में फिर से मैसेज शो हो रहा है नहीं हो रहा है। एक बार आपने इसे क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद जैसे ही आप इसे ओपन करोगे तो जो स्टोरेज फुल का मैसेज था वो डिसअपीयर हो जाएगा।
दोस्तों अगर आपकी गूगल की किसी भी सर्विस के रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप मेरी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for latest updates.